Symphony limited के ऊपर आज हमारा पहला वीडियो है दोस्तों आपके अपने YouTube channel Hyper Trade SB के अंदर। और सिम्फनी में काफ़ी लोग काफ़ी समय से अटके हुए हैं। जब ये 1400 का लेवल पकड़ा था तभी से जो स्टॉक के अंदर रिवर्सल आया और मैं पिछले मार्च और अप्रैल से वेट कर रहा था कि सिम्फनी के ऊपर मैं वीडियो अपलोड करूँ, पर वो अनसीजन सीज़न के बाद जो अनसीजन की ट्रेंड रिवर्सल है वो स्टॉक के अंदर अभी भी जारी है। और जो स्टॉक आके डिविडेंड रैली के लिए होल्ड हो रहा है, सस्टेन कर रहा है, स्टॉक डिविडेंड की रैली देकर आपको 100% अपर ट्रेंड ही पकड़वाएगा। तो मेरा सजेशन ये है कि स्टॉक के अंदर बाइंग ले लो, क्योंकि आरएसआई लेवल्स पे बॉटम फिशिंग हो रहा है, एमएसीडी के माइनस लेवल पे सॉलिड कैंडल जो फॉर्मेशन हो रहा है, कभी भी स्टॉक लूज कैंडल फॉर्म करेगा। अब कब करेगा नहीं पता, पर within two to three days आपको देखने को मिलेगा और स्टॉक के अंदर रैली ही होगी। जो अबाउट 1400 खरीदे, 1300, 1200 कहीं पर भी खरीदे दोस्तों, एवरेज स्ट्रेटजी मेंटेन कर लो, क्योंकि मैं एक सिंगल बाइंग जो बाइंग दूंगा वही एवरेज होगा। जो अभी बाई कर रहे हैं मैं एक एवरेज भी बताऊंगा, पर वो एवरेज तक तो स्टॉक नहीं जाएगा openly, because stock already bottom fishing पे है, यानी डायरेक्ट रैली होगा Symphony लिमिटेड में। तो सजेशन मेरा है, मैं आपको जो बाइंग लेवल बताऊंगा उसके दो short term target, professional professional short term targets और दो फाइनल टारगेट्स भी बताने वाला हूं आज के वीडियो में। और अगर आप वीडियो पॉज करके टारगेट्स भी लिख लेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि टारगेट अचीव होते हैं नहीं होते, क्योंकि मैं अपने सब्सक्राइबर के कैपिटल से नहीं खेल सकता हूँ, because हमारे जो सब्सक्राइबर के कैपिटल, किसी का भी कैपिटल हो भाई, हार्ड अर्न मनी होता है, तो उसे हम लोग बेकार नहीं कर सकते। इसीलिए मैं परफेक्ट बाइंग होगा तो ही वीडियो अपलोड करता हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Symphony लिमिटेड। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Symphony लिमिटेड का ये वन डे का कैंडल चार्ट है दोस्तों, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और आगे चल के वीडियो में मैं आपको 15 मिनट्स के हिसाब से इंट्राडे में ट्रेड और कैसे पोजीशन पकड़ना है ये बात मैं आपको आगे चल के वीडियो में एनालिसिस करते हुए बताऊंगा। और दूसरी बात यह है, Symphony लिमिटेड में अच्छी खासी रैली होने के बाद स्टॉक जो ब्रेकआउट है वही ब्रेकआउट तक पूरा का पूरा क्लोज कर गया दोस्तों। अब स्टॉक के अंदर डिविडेंड भी आने वाला है, तो डिविडेंड की रैली स्टॉक आपको देगा। तो मेरा सजेशन ये है, स्टॉक में बॉटम फिशिंग भी हुआ है, स्टॉक के अंदर कॉम्प्लिकेटेड एमएसीडी के हिसाब से स्टॉक को कितना घटाना है उतना घटा दिए, और कब से स्टॉक में क्लीन पोस्चर चालू हुआ है तब से स्टॉक और ज़्यादा गिरने लगा है। अब इस स्टॉक में जो लूज कैंडल फॉर्म होगा, इस लूज कैंडल फॉर्मेशन से ही आपको Symphony लिमिटेड के अंदर ऊपर से ऊपर की रैली देखने को मिलेगी। तो डिविडेंड की रैली भी आने वाली है, बॉटम फिशिंग का ओवर बाइंग भी हो रहा है और loose candle formation within two to three days चालू हो जाएगा। इसीलिए कितना बेस्ट बाइंग प्राइस है आप खुद देखिए, इसीलिए चांस मिस ना हो जाए वीडियो अपलोड कर रहा हूं दोस्तों। तो सजेशन मेरा आपसे ये रहा, 940 लेवल पे आपको एंट्री लेना है। 890 लेवल पे एवरेज करना है। एवरेज तो नहीं होगा, फिर भी एक पकड़ के चलेंगे। और 940 से 970 का जो आपका है शॉर्ट टर्म है 1010 प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट्स, और स्टॉक में 1100 आपका फाइनल टारगेट होगा और ग्यारह सौ इलेवन हंड्रेड फोर्टी आपका दूसरा फाइनल टारगेट होगा दोस्तों सिम्फनी में। सजेशन मेरा अभी भी बोल रहा हूँ, जब जाते वक्त भी बोल रहा हूँ टेक्निकल से कि भाई बाई कर लो, बाई कर लो, चांस मिस मत करो। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। Symphony लिमिटेड का ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, और स्टॉक बाइंग प्रेशर पे भी न्यूट्रल ही चल रहा है, बाइंग प्रेशर पे भी न्यूट्रल ही चल रहा है और ये रैली 100% देगा। सजेशन मेरा ये है, ये जो नीचे लेवल से ऊपर आके कंसोलिडेशन में ट्रेड हो रहा है, इसका जो ट्रेड का जो पोजीशन है मंडे लाइव मार्केट में बाइंग ही बन रहा है और थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर बताएगा, उसके बाद बाइंग देगा। चाहे मेरे सेलिंग के लेवल हो, चाहे मेरे बाइंग के लेवल हो, आप पूरा टोटली बाइंग पे ही काम करिए Symphony लिमिटेड में दोस्तों। 30 जुलाई 2021 फ्राइडे सिम्फनी का क्लोजिंग है 941.85 पैसा। ये मैं टारगेट्स निकाल रहा हूँ फॉर सेकेंड अगस्त 2021 मंडे के लिए। मंडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।